बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक। जी तो कराची में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, तो सब दुआएं कर रहे हैं कि अल्लाह पाक अपनी रहमत बरसा दे। तो जो मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली कराची से बाहर हैं, जो बाहर रहते हैं, आउट ऑफ सिटी या आउट ऑफ कंट्री, जो जो मेरी वीडियो वॉच करते हैं, तो भाई उन उनसे मैं स्पेशली तौर पे एक रिक्वेस्ट करूँगी कि हमारे प्यारे कराची के लिए दुआ ज़रूर कर दीजिए कि अल्लाह पाक अपनी रहमत की बारिश बरसा दे कराची में, ताकि मौसम खुशगवार हो जाए। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, तो किसी भी काम का सच्ची बिल्कुल भी दिल नहीं चाहता करने का, चाहे वो घर का ही हो। तो भाई ये जो मर्द हज़रात हैं इनको मैं सैल्यूट करूँगी कि अल्लाह पाक इनको हिम्मत दे, हौसला दे इतना, अल्लाह पाक इन सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे कि हमारे घर के जो हज़रात हैं, मतलब चाहे वो शौहर हो गए, बेटे हो गए किसी के, या वालिद हो गए, अल्लाह पाक इन सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह पाक ख़ास अपना फ़ज़ल व करम अता करे इन पर। और हम जो ख़वातीन हैं जो घर का काम करती हैं हर डेली बेसिस पे, सच बताऊं तो इतनी सख्त गर्मी में बिल्कुल भी दिल नहीं चाहता कि मैं घर का काम करूं, ख़ास तौर पे किचन का। लेकिन किचन का तो करना पड़ता है क्योंकि खाना बनाना है, अगर खाना नहीं बनाएंगे तो बाहर से तो इतने महंगे महंगे आएंगे, फिर बच्चे क्या खाएंगे, तो इसलिए ये तो करना पड़ता है, फिर तो कुछ बर्दाश्त करना पड़ता है फिर इसलिए। और सफाई सुथराई में भी खैर इतना कोई नहीं होता, इतना कोई मसला, लेकिन जो किचन का ज़्यादा काम है ना वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, और ना ज़्यादा टाइम भी किचन में ही लग जाता है, क्योंकि टोटल जो काम है ना हमारा वो किचन का ही होता है, सभी का ही होता होगा ऑब्वियसली। खाना बनाना, बर्तन धोना, आटा गूंदना, रोटी पकाना, ये सारे जो काम है ना ये सारे किचन के ही हैं। और सच बताऊं तो किचन में ही ज़्यादा तपिश होती है, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। तो आप सब ने कराची के लिए स्पेशल दुआ करनी है कि अल्लाह पाक अपनी रहमत की बारिश बरसा दे, आमीन सुम्मा आमीन। जी तो यहाँ पर जो है मेरी जो स्टूडेंट्स हैं वो सीखने आ चुकी हैं और अब माशाल्लाह से इनका जो हैंड है वो बहुत ही ज़्यादा नीट हो गया है। अच्छा, जो पहले जो स्टूडेंट आती थी वो अभी भी पीछे की पीछे ही हैं। इनकी जो शीट है आप देख सकते हैं कैसे घिचपिच और खिचड़ी पक्की हुई है। लेकिन मैं इनको यही बात समझाती हूँ, आप पहले पेंसिल से बनाना सीखें फिर उसके बाद। असल में मैं इनको बता रही थी जलेबी वाली फिलिंग, इनको जलेबी वाली फिलिंग नहीं आ रही थी जो कैरी में और फ्लावर्स में जो फिलिंग होती है वो। और साथ साथ यहाँ पर बच्चे भी स्टडी कर रहे थे, जो समर वेकेशन होमवर्क है वो इनका कंप्लीट होने ही वाला है, थोड़े दिन रह गए। तो भाई गुड न्यूज़ मैं आपको ये बताने लगी थी, इससे पहले की जो वीडियो थी तो मैंने आपको बताया था कि मैं गुड न्यूज़ जो है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि क्या है। तो आज मैं आपको बताती चलूँ कि मेरे बच्चे जो हैं वो कह रहे थे कि हम जल्दी से समर वेकेशन होमवर्क कंप्लीट कर लें ताकि हमारी लाहौर से अप्पो आ रही हैं खैर से, तो वो आएंगी तो फिर ट्यूशन की छुट्टियाँ लेंगे और फिर हम लोग घूमने फिरने जाएंगे। असल में जब मेरी नंद आ जाती है ना तो हम लोग बहुत एंजॉय करते हैं, साथ घूमने फिरने जाते हैं और बड़ा ही मज़ा आता है। तो बच्चे तो भाई इस मौके की तलाश में होते हैं। हम भी जब छोटे थे तो हम भी इतने ही खुश होते थे जब हमारी फुप्पो आती थी, हम उनके साथ जाते थे घूमने फिरने, खाला आ गई, फुप्पो आ गई, तो इसलिए बच्चे भी इस तरह मेरे खुश हो गए कि चलो हमारी अप्पो आ रही हैं तो जल्दी से भाई इस काम से भी फ्री हो जाएं ताकि अप्पो आएँ तो हम उनको टाइम दे ज़्यादा से ज़्यादा। अच्छा, यहाँ पे जो मेरी तीनों स्टूडेंट हैं उनकी छुट्टी हो चुकी है और हो गया है ठंडा टाइम। फिर मैंने तीनों बच्चों को नहलाया, साफ़ सुथरे कपड़े पहनाए। तो ज़्यादातर मैं ठंडे टाइम ही बच्चों को नहलाती हूँ, दोपहर के टाइम यूँ नहीं नहलाती, फिर कोई फ़ायदा नहीं होता, दोबारा से कपड़े गंदे हो जाते हैं और फिर गर्मी इस कदर की है कि लगता ही नहीं है कि इनको नहलाया है। तो इसलिए शाम के टाइम मैं इन लोग को शावर दे के तो फ्री हो जाती हूँ बिल्कुल। और यहाँ पर मैंने मांस को भी रेडी कर दिया था, मांस को नीचे भेज के तो फिर मैं अपनी कुकिंग में लग गई थी। अच्छा, और जो मेरे दो सूट जो गिफ्ट किए गए थे, जो मेरे हस्बैंड ने जो मैं मुझे दिए थे गिफ्ट, वो मैं आज आपको दिखाऊंगी क्योंकि वो कंप्लीट हो गए और मैंने ही स्टिच उनको किए हैं थोड़े थोड़े करके। ज़्यादा टाइम मुझे नहीं मिलता तो थोड़ा थोड़ा करके मैं बैठ जाती हूँ सीने के लिए कि ताकि ऐसे कंप्लीट हो जाएगा। और अल्हम्दुलिल्लाह आज के दिन वो बिल्कुल कंप्लीट हो गए हैं दोनों सूट। तो सोचा कि अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करूँ कि ये मैंने किस तरह स्टिच किया, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये मैंने कंगूरे वाले जो डिज़ाइन है, ये फ़र्स्ट टाइम मैंने अपने ट्राउज़र पे ये डिज़ाइन बनाया है, कभी मैंने अपने ट्राउज़र में ऐसा डिज़ाइन नहीं बनाया, तो ये फ़र्स्ट टाइम है। सोचा था ये जो मैंने प्लेटें डाली हैं इस पर हल्की फुल्की सी मोतियाँ भी लगाऊं, लेकिन फिर मैंने सोचा कि लोन का तो सूट है, कोई बात नहीं, ऐसी सिंपल ही ठीक है।
अच्छा, ये
मेरे पास टुकड़ों में ना ऑर्गेन्जा का कपड़ा रखा हुआ था थोड़ा सा पीस, तो मुझे बहुत प्यारा लगा ये, तो मैंने सोचा क्यों ना इसकी फ्रिल बना के लगा दी जाए या एप्लिक लगा दी जाए। तो खैर फ्रिल तो लगाने के लिए इतना कोई कपड़ा नहीं था इसमें,
जिसकी वजह से मैंने आस्तीनों पे और दामन पे एप्लिक ही लगा दी।
अच्छा, स्लीव ना मुझे और भी पसंद है तो मैंने और बनाई है ये स्लीव। खैर ये कि काम करने में थोड़ी प्रॉब्लम तो पेश आती है, लेकिन ना ये डिज़ाइन मुझे बेहद पसंद है। तो मैंने दोनों जो शर्ट्स हैं ना वो ऐसे ही सी हैं, जिसकी जो स्लीव है ना दोनों की वो और भी रखी हैं। और अच्छा, नेक तो कोई डिज़ाइनिंग वाला मैंने बनाया ही नहीं क्योंकि ये तो ऑलरेडी इस पर एम्ब्रॉयडरी हुई हुई थी, स्टार्स भी लगे हुए थे, तो इसलिए मैंने सिंपल ही रखा। और एयर लाइन शेप दिया है अपनी शर्ट पे, क्योंकि मैं जो पतले से और छोटे छोटे से दामन है वो नहीं पहनती, मुझे अच्छे भी नहीं लगते, तो इसलिए मैंने इसका भी औरेब शेप दिया है। और जो ब्लू वाला सूट है इसका भी औरेब शेप दिया है, जो आस्तीन है उसकी भी औरेब आस्तीनें मैंने बनाई है। अच्छा, इसका जो ट्राउज़र है ना बिल, बिल्कुल मैंने सिंपल सा सिया है, इसको मैंने ज़्यादा मतलब शो शाह नहीं करी है मैंने इसमें। <laughs> सोचा तो था कि चलो थोड़ा बहुत मैं इसकी भी डिज़ाइनिंग दे दूं। अच्छा, सोचा था कि ये जो ब्लैक वाली लेस है ना वो मैं अटैच कर दूंगी पांचों पे, लेकिन जो है ना
ये जो हमारी लेस है वो कम पड़ गई थी, तो असल में मैंने चाकों पर भी लगाई है और दामन पे भी, तो इसलिए कम पड़ गई थी और स्लीव पर भी लगाई है। तो खैर इसलिए मैंने सिंपल ही स्टिच कर लिया ट्राउज़र। अच्छा, यहाँ पर भी देखें कितनी एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है नेक पे, जिसकी वजह से मैंने ये भी इसमें कोई ख़ास बिल्कुल भी मैंने इसमें डिज़ाइनिंग नहीं की है। और ये ऐसे ही सिंपल देखें कितना कोई प्यारा लग रहा है सूट। तो आप लोग ज़रूर बताइएगा ये मैंने किस तरह स्टिच किया है।
और दोनों शर्ट्स मैंने एयर लाइन ही सी हैं क्योंकि मुझे एयर लाइन शर्ट बहुत पसंद है।
अच्छा, इन दोनों के जो दुपट्टे थे वो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी थी, आपको दिखा चुकी थी पिछली वीडियो में।
दोनों दुपट्टों के साइड पे मैंने सिंपल सादी सी बिल्कुल पीको करवाई है।
और यहाँ पर मैं रात के खाने की तैयारी कर रही हूँ। तो मैंने बच्चों से पूछ लिया था कि भाई आज खाने में क्या बनाऊँ, तो मुझे मूसा की फरमाइश पे मैं आज बना रही हूँ अंडे आलू का सालन। और मूसा को बहुत पसंद है ये शोरबे वाले खाने, बहुत शौक़ से खाते हैं। तो मैंने पहले ये बोला कि बेटा इतनी सख्त गर्मी है तो सख्त गर्मी में तो अंडे नहीं खाए जाते, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि मम्मा राइस बनाने हैं आपने सादे और अंडे आलू का सालन। तो खैर मैंने अपने बच्चे की फरमाइश पे ये दोनों चीज़ें बना ली।
और
आधे से ज़्यादा काम तो मेरे बच्चे ही आसान कर देते हैं, क्योंकि जब मैं बच्चों से पूछती हूँ तो बच्चे मुझे बताते रहते हैं कि मम्मा आज ये खाने में बनाए, तो मैं ज़रा टेंशन फ्री हो जाती हूँ। मैं कहती हूँ चलो ये तो अच्छी बात है, पकाना मेरा काम है, बताना आपका काम है।
जी।
जी तो गाइस होपफुली आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आगे शेयर भी। और जो मेरे चैनल पे न्यू है, जो मेरी फर्स्ट टाइम वीडियो वॉच कर रहे हैं, इनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।